Hello student, how are you, कैसे हो सब? तो आज एक फिर से नया टॉपिक लेकर आए हैं और टॉपिक का नाम है कि <clears throat> यदि कोई कण सरल आवर्त गति कर रहा है तो उसकी ऊर्जा, ठीक है, एनर्जी। ऊर्जा कितने प्रकार के होते हैं? वैसे ऊर्जा बहुत प्रकार के होते हैं, लेकिन नौ मुख्य ऊर्जा आपने पढ़ा होगा, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा को हम पढ़े थे kinetic energy and potential energy. तो काइनेटिक एनर्जी क्या होता है? किसी बॉडी में उसकी गति का जो ऊर्जा स्थित होती है, निहित होती है, उसको हम गति ऊर्जा, और किसी बॉडी में उसकी स्थिति के कारण जो ऊर्जा कंज्यूम होती है या स्थिति स्थिर होती है या रहती है, उसको हम बोलते हैं स्थितिज ऊर्जा। तो आज इसी पर चर्चा करेंगे कि मान लो कोई कण जो है सरल आवर्त गति कर रहा है तो सरल आवर्त गति में ऊर्जा जो होती है कैसे होती है, ठीक। तो welcome to my YouTube channel, my name Rajkumar Tiwari और आप देख रहे हैं फिजिक्स क्लास 11 का चैप्टर ऑक्सीलेशन और टॉपिक क्या है, सरल आवर्त गति में ऊर्जा, ठीक। तो देर ना करते हुए देखो गैया आ रही है, भगाओ। मान लो कोई कण सरल आवर्त गति कर रहा है, ठीक, मान लो कोई कण जो है सरल आवर्त गति कर रहा है, तो उस कण में जो कि सरल आवर्त गति करता है उसमें गतिज ऊर्जा भी होगी और स्थितिज ऊर्जा भी होगी। क्या होगी? गतिज और स्थितिज ऊर्जा दोनों ही रहती है, प्रेजेंट रहती है, विद्यमान रहती है। Particle executing simple harmonic motion possess both potential energy and kinetic energy both, ठीक है। ठीक, गतिज ऊर्जा कैसे रहेगी? जब गति करेगी। स्थितिज ऊर्जा कब रहेगी? जब उसके मीन पोजीशन में रहेगी। जब मीन पोजीशन से उसको डिस्प्लेस करेंगे तो गाड़ी जाएगी और जाने का प्रत्यानयन बल उसको मीन पोजीशन में लाएगा। तो इस प्रकार क्या होती है, गतिज और स्थितिज ऊर्जा दोनों रहेगी, ठीक है। तो स्थितिज ऊर्जा कण की मध्यमान स्थिति में है ना, मध्यमान स्थिति क्या होती है, मीन स्थिति को। तो जो स्थितिज ऊर्जा उस कण की मध्यमान स्थिति में विस्थापन के कारण, ठीक, स्थिति ऊर्जा जब किसी वस्तु को हम विस्थापित करते हैं पृथ्वी की सतह से ऊंचाई पर, कितनी ऊंचाई पर, एच पर, किसके अगेंस्ट, ग्रेविटी के, तो उसमें जो ऊर्जा होती है उसका एम तो जो स्थितिज ऊर्जा होगी किसमें, जब कोई कण सरल आवर्त गति होता है तो उसकी स्थिति में जो डिस्प्लेस होती है उसके कारण होती है, ठीक है। क्लियर हुआ गति की स्थितिज ऊर्जा क्यों होती है? जबकि कण की गतिज ऊर्जा है ना, जबकि उस कण की गतिज ऊर्जा उसकी गति के कारण होती है। तो गतिज ऊर्जा और स्थिति ऊर्जा दोनों के कारण उस कण में क्या होती है, दोनों प्रकार की ऊर्जा होती है। The potential energy is due to displacement of the particle <clears throat> from its mean position and the kinetic energy due to the motion of the motion of the particle, ठीक, उसकी स्थिति के कारण और गति के कारण। क्लियर हुआ यहाँ तक?
मान लो कोई कण मीन अवस्था में है, है ना, किस अवस्था में है, मीन पोजीशन में है, मध्यमान स्थिति में है। एक मिनट, हाँ, मान लो कोई कण किस कंडीशन में है, मीन कंडीशन में है, मध्यमान अवस्था में है, मीन पोजीशन में है, <clears throat> ठीक है। तो मध्यमान अवस्था कौन कंडीशन में दर्शाया है, ये, ये इसकी कौन सी कंडीशन है, ये मीन पोजीशन, इसको हम बोल सकते हैं मीन, ये कण की क्या है, मीन पोजीशन, है ना। तो मध्यमान अवस्था में विस्थापन कितना होगा, वो होगा, और इस कारण इस अवस्था में क्या है, पोटेंशियल एनर्जी जीरो होगा, है ना। तो मध्यमान अवस्था में विस्थापन कितना होगा, जीरो होता है ना। मान लो कोई बॉडी को डिस्प्लेसमेंट नहीं किए तो विस्थापन, आप अपनी जगह में बैठे हो तो आप में डिस्प्लेस विस्थापन हुआ नहीं, तो पोटेंशियल एनर्जी आपकी जीरो होगी विस्थापन, ठीक है। At the mean position the displacement of the particle is zero, है ना। क्या बोला, at the mean position the displacement of the particle, है ना, तो जीरो। और दूसरी ओर मध्यावस्था में, है ना, मध्यावस्था बोलते हैं ना, कण का वेग अधिकतम होता है, इस स्थिति में काइनेटिक एनर्जी भी अधिकतम होगी। On the other hand the mean position velocity of the particle is maximum and hence the kinetic energy of the particle is maximum, ठीक है। और जब वो चरम स्थिति में चला जाएगा, चरम स्थिति में जब कण को विस्थापित करके छोड़ दोगे, जो मैक्सिमम डिस्टेंस कवर कर लेगा, तो उसको हम एक्सट्रीम पोजीशन बोलते हैं। जब वो कण चरम स्थिति में पहुंच जाएगा तब वहां पर डिस्प्लेसमेंट तो जीरो हो जाएगा, है ना, डिस्प्ले सॉरी विस्थापन मैक्सिमम हो जाएगा। डिस्प्ले मैक्सिमम स्थिति में किसी वस्तु को हम पृथ्वी के साथ साथ जितने ऊंचाई मिल जाएंगे उतने ज़्यादा विस्थापन होता है। तो एक्सट्रीम पोजीशन में जो कण समावर्ती करता है उसका विस्थापन क्या होगा, अधिकतम होगा। तो इस कारण इस पोजीशन में पोटेंशियल एनर्जी विस्थापन का मान क्या होगा, सॉरी स्थितिज ऊर्जा का मान भी अधिकतम हो जाएगा। तो in extreme position potential energy is maximum because of maximum displacement and the kinetic energy क्या होगा, zero as the velocity of the particle executing simple harmonic motion is zero as the velocity of particle executing simple harmonic motion of this position, ठीक है, क्लियर।
यहाँ तक लिए जब एक्सट्रीम पोजीशन होगा डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम हो जाएगा, वेलोसिटी जीरो हो जाएगा, तो काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाएगा। अब साथ ही आप देखोगे कि इस कंडीशन में जो कण का वेग है वो जीरो हो जाने के कारण काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाएगी, ठीक है, क्लियर। अब इसके बीच हम देखेंगे, अब ये जो इन दोनों के बीच की कंडीशन है, देखो मैंने बताया यहाँ पर कितना डिस्प्लेसमेंट कर उसको भी देखेंगे डेरिवेशन फॉर्म में, अभी समझ लो थोड़ा सा। अब इसके बीच में कण की स्थिति में कण की कुल ऊर्जा है ना, जो कण की जो कुल ऊर्जा होगी इसके बीच की स्थितियों में दोनों कंडीशन में कण की कुल ऊर्जा इन दोनों ऊर्जाओं के योग के बराबर जाता है। एट the intermediate position है ना, between mean position and the extreme position, जो मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन में जा रहा है, इन दोनों के बीच की जो कंडीशन है इंटरमीडिएट, तो कण की कुल ऊर्जा इन दोनों गतिज ऊर्जाओं स्थिर ऊर्जाओं के योग के बराबर होगी, है ना। The energy of the particle is the sum of kinetic energy and potential energy. थोड़ा सा डायग्राम जो बना हुआ है उसको आप लोग कॉपी कर लो, उतार लो, ठीक, क्लियर। तो एक्सट्रीम पोजीशन क्या होता है, जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है। पिछले बार मैंने सरल लोलक में इसको अच्छी तरीके से डिफाइन किया था ना। अब मान लो कोई पार्टिकल है, मान लो कंसीडर ए पार्टिकल, पार्टिकल उसका मास अब स्मॉल ले लो चाहे कैपिटल ले लो, ये आपकी सुविधा के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। डेरिवेशन करने जा रहे हैं आप, क्लियर। कंसीडर अ पार्टिकल, हाँ ये एक्सट्रीम पोजीशन है। कंसीडर पार्टिकल, मास कितना ले लेते हैं हम, कैपिटल एम। मान लो जो कोई पार्टिकल है क्या कर रहा है, सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहा है, तो consider a particle of mass M executing simple harmonic motion along a straight line. मान लो कण है जिसका द्रव्यमान कितना एम है और ये सरल रेखा में क्या कर रहा है, सरल आवर्त गति कर रहा है, ठीक है। तो हमने विचार किया किस पर, एक कण पर जिसका द्रव्यमान कितना है, एम है, और वो क्या कर रहा है, एक सरल आवर्त करता है। Let the particle is displaced through distance x from in position O to the particle. मान लो ये पार्टिकल ये इसकी मध्यमान स्थिति मीन पोजीशन से x दूरी तक क्या कर रहा है, विस्थापित हो गया। वो जो कण है जिसकी मीन पोजीशन एट ओ थी x दूरी तक डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। The acceleration of the particle, यहाँ पर एक्सेलरेशन कितना होगा पी पर, the acceleration of the particle at P है ना, क्या लिखोगे, the acceleration of a particle at P is given by the, क्या पार होगा सूत्र बताइए। Acceleration of the particle at P is a equal to minus omega square x. Acceleration को अल्फा से डिनोट कर सकते हो।
अब उस कण का बिंदु P पर क्या होगा, त्वरण a equal to है ना, acceleration alpha equal to minus omega s and is the directed towards it mean position, और यह जो है माध्य अवस्था की ओर कार्यरत होगा, है ना, directed toward the mean position. अब यहाँ पर एक दूसरा काम करेगा जिसकी मैं बार-बार चर्चा करता हूँ, दूसरा फोर्स जिसको हम बोलते थे restoring force. Therefore restoring force acting on the particle is given बराबर। अब जो रिस्टोरिंग फोर्स होगा, रिस्टोरिंग फोर्स जिसको हम प्रत्यानयन बल बोलते थे, F equal to M alpha, ठीक है। अब उस कण पर त्वरण है, त्वरण की दिशा माध्य स्थिति की ओर होता है ना, तो उस पर एक बल कार्य करेगा जिसको हम क्या बोलते थे, रिस्टोरिंग फोर्स, या फिर उसको हम बोलते हैं प्रत्यानयन बल। अब इसकी वैल्यू को हम पुट कर देते हैं, अल्फा की वैल्यू। ये हो गया रिस्टोरिंग फोर्स के minus M alpha M omega square x, ठीक है। ये एफ हो गया रिस्टोरिंग फोर्स, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ तक, कोई डाउट नहीं है ना। ये डेरिवेशन आप लोग कर सकते हो, बहुत बड़ा नहीं है। अब मान लो particle, let the particle is displace through a small distance d x. मान लो उस पार्टिकल को हम क्या करते हैं, एक मिनिमम डिस्प्लेसमेंट पी से क्यू तक लाते हैं डी एक्स। उस पार्टिकल को अल्प दूरी तक विस्थापित करने में जो कार्य होगा वो भी अल्प होगा, होगा ना। तो let the particle is displaced through a small distance dx to the point Q against the force F given by the equation J work done on the particle is, ठीक। कण पर किया गया कार्य डी डब्ल्यू कितना होता है, D W is equal to F into d x. अब ये जो कण है सरल आवर्त गति में कण काम कर रहा है, तो इनके बीच का कोण कितना हो जाएगा, 180 degree, F into d x cos 180 degree. तो कॉस 180 डिग्री की वैल्यू कितना होता है, माइनस वन। तो ये जो वर्क आ गया हमारा कितना आ गया, minus F into d x, ठीक है। क्या निकल गया, माइनस डी एक्स, ठीक। ये क्या निकला है, which is the work done, है ना। ये वर्क डन जो है विपरीत दिशा में कार्य कर, which is the work done on the particle is displace through a small distance d x. ये कण को अल्प दूरी डी एक्स तक विस्थापित करने में किए गए कार्य का समीकरण था, है ना। क्लियर, ये क्या था, Which is the work done on the particle to distance it through a distance dx. अब हम टोटल वर्क, संपूर्ण किए गए कार्य की गणना के लिए हम क्या करते हैं, उपरोक्त समीकरण का हम क्या करेंगे, समाकलन करेंगे, जिसके लिए लिमिट लेंगे। एक लोअर लिमिट था और एक अपर लिमिट था। अपर लिमिट क्या लेंगे, x, क्योंकि x दूरी तक विस्थापित किए हैं। लोअर लिमिट कहाँ से लेंगे, जीरो से हम। तो total work done to displace the particle from it mean position, mean position में डिस्प्लेसमेंट कितना था, zero. Mean position x equal zero to point P where displacement equal to x. Mean position O से P तक, माने जीरो से P तक इस है समीकरण हमको क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे। तो total amount, calculate the total amount of work done from its mean position, ठीक है, mean position zero to point P x तक इंटीग्रेटेड टू, है ना, है ना, clear. Display x can be calculated by following equation between this limit zero and x. कण को माध्य स्थिति से बिंदु P तक ले जाने में कुल किए गए कार्य उपरोक्त समीकरण के हमको समाकलन से प्राप्त होगा। करते हैं समाकलन, चलिए आइए, तो इसी का हम समाकलन करते हैं। F की वैल्यू को पहले पुट करेंगे, तो ये negative minus minus m omega square x और डी एक्स, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो हमको ये इक्वेशन मिलेगा। अब हम इसका इंटीग्रेशन करते हैं, कहाँ से, जीरो टू एक्स। चलिए करिए, तो कुछ नहीं है यहाँ पर, किसके रिस्पेक्ट में है, डब्लू के, तो ये हो जाएगा डब्लू। अब इसमें से एम ओमेगा स्क्वायर कॉमन निकल जाएगा, अब बचेगा x d x, lower limit zero, upper limit x. अब यहाँ पर जो फार्मूला लगाएंगे हम एक्स एन डी एक्स वाला, तो क्या था हमको x n plus one upon n plus one, तो कितना हो जाएगा, तो किया गया क्या था एम ओमेगा स्क्वायर, और यहाँ हो जाएगा x square by two limit zero to x. एक बार एक्स की जगह एक्स रखेंगे, एक बार जीरो रखेंगे, तो हमारा जो किया गया कार्य है one by two m omega square x. ये हमको क्या मिल गया, गति स्थितिज ऊर्जा में किए गए कार्य की गणना करने के लिए सूत्र मिल गया। क्लियर। ये हमको क्या मिला, स्थितिज ऊर्जा में किए गए कार्य की गणना के लिए सूत्र। अब जो कण पर किया गया कार्य है उसमें स्थितिज ऊर्जा के रूप में क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। कण में जो हम कार्य कर रहे हैं तो आपको शुरू से मान होगा जो किया गया कार्य है ये कन्वर्ट हो जाता है कौन से एनर्जी में, पोटेंशियल एनर्जी में। ठीक है, तो उस कण पर जो किया गया कार्य है उस कण में स्थितिज ऊर्जा में क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। तो this work done is stored as the potential energy of the particle. Clear? तो potential energy of the particle at P है ना, पी है ना, equal to W equal to one by two M square omega square और ये एक्स का स्क्वायर। क्लियर? अब अपन देखेंगे गतिज ऊर्जा, क्या देखेंगे, काइनेटिक एनर्जी। कहीं लिखते हैं यहाँ पर, मान लो कोई कण है वो क्या कर रहा है, सरल आवर्त गति कर रहा है। तो सरल आवर्त गति करते हुए कण की है ना किसी क्षण गतिज ऊर्जा हमने देखा था। मान लो कोई कण है किसी क्षण क्या कर रहा है, गतिज ऊर्जा कर रहा है, है ना, मोशन कर रहा है, गति कर रहा है, तो उसकी गतिज ऊर्जा का क्या सूत्र था, हाफ एम वी स्क्वायर। तो छोटे क्लास से पढ़ रहे हो नाइन्थ से कि गति करते हुए कण की गतिज ऊर्जा का सम होता है। And the kinetic energy of the particle, the kinetic energy of the particle executing simple harmonic motion at an instant is given by the half m v square. Okay, but velocity of the particle executing simple harmonic motion at P is given by the, है ना, हमने जो कण का, त्वरण का, वेग का सबका सूत्र निकाला था पिछले टॉपिक में, पिछले वीडियो में देखना, तो लिखोगे आप but velocity of the velocity of the particle executing simple harmonic motion at point P is given by the V equal to, क्या निकाला था हमने, ओमेगा। बताओ इसमें हमने क्या क्या यूज, सूत्र यूज किया था, A square minus Y square, जहाँ ए क्या है, एक्स लिख दो अपने एक्स की यहाँ पर, ए क्या है, आयाम है, एम्पलीट्यूड, एक्स क्या है इसका डिस्प्लेसमेंट। अब यहाँ पर पुट करेंगे इसके जगह, वी के जगह इसमें आप पुट करेंगे, पुटिंग टिंग, तो काइनेटिक एनर्जी हमारा आ जाएगा कितना, हाफ एम, है ना, रख दोगे ओमेगा ए का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू कितना जाएगा, one by two M Omega square A square minus X square. ठीक, ये हमारा निकल गया काइनेटिक एनर्जी। अब हम टॉपिक के स्टार्ट में क्या किए थे कि इनकी जो कुल ऊर्जा गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा के योग के बराबर होता है ना, तो सब्स्टिट्यूट करेंगे तो उस value total energy, substitution total energy. अच्छा, इस वीडियो में वो पोर्शन दिख रहा है, लास्ट में लिख देते हैं हम। Very good. E is the sum of kinetic energy and potential energy. तो E is the sum of kinetic energy plus potential energy. तो काइनेटिक एनर्जी हमारा कितना निकला है, one by two M omega square है ना, A square minus X square. और पोटेंशियल एनर्जी निकाला था हमने, इसको पुट करेंगे one by two M omega square और एक्स स्क्वायर। अब इसको ना इसमें हम मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो हमारा एनर्जी निकलेगा one by two M omega square A square. ये माइनस प्लस कट जाएगा तो हमारा निकला है one by two M omega square और ए स्क्वायर। ये क्या एम्पलीट्यूड है, मास है, और ओमेगा क्या है, एंगुलर वेलोसिटी। ठीक, तो ये हमारा निकला है, क्लियर। अब हम जानते हैं कि ओमेगा इक्वल टू क्या होता है, two pi nu, but omega equal to two pi by T होता है, तो वन बाई टी कितना म्यू होता है, तो हमको निकले न्यू, न्यू क्या फ्रिक्वेंसी, तो ई इज इक्वल टू हो जाएगा वन बाई टू एम, इसको रखोगे two pi nu square A square, तो कितना हो जाएगा four pi square nu square A square M upon two, तो टू से कट जाएगा तो हमारा कितना जाएगा two M pi square A square और न्यू स्क्वायर। ये किसका निकला हमको, इसकी टोटल एनर्जी का। ठीक है, तो आज समझ में आया होगा, सिंपल है, वही वही चीज़ है, थोड़ा सा आप लोग ध्यान देंगे तो काफ़ी ईजियर हो जाएगा टॉपिक। तो क्लियर हुआ आप लोगों को टॉपिक क्या था हमारा, ऑसिलेशन चैप्टर, दोलन चैप्टर का, दोलन करते हुए कण की ऊर्जा जो कि गतिज ऊर्जा स्थित ऊर्जा के योग के बराबर होती है। तो आज की वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और आपको मिलते हैं अब अगली वीडियो में। अगला टॉपिक मैं आप लोगों को अगली वीडियो में बता दूंगा, तो वीडियो पर बने रहने के लिए शुरू से अंत तक देखें, लाइक करके, कमेंट करके, सब्सक्राइब तो पहले कीजिए, उसके बाद आप लोगों को नोटिफिकेशन के जरिए नए नए वीडियो मिलेंगे। Thanks for watching.